नमस्कार, NewsClick में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे गोली की रफ्तार से चलने वाली बुलेट ट्रेन की और इस बारे में हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं डी.रघुनन्दन। हमारे शो में बहुत बहुत आपका स्वागत। पहला सवाल तो यही कि हाई स्पीड रेलवे और मीडियम स्पीड रेलवे, इनका फ़र्क क्या है?
हाई स्पीड रेल ख़ास टेक्नोलॉजी की है, उसमें जो इंजन होती है वो अलग इंजन होती है और ख़ास करके उसमें जो पटरी जो रेल होता है वो बिल्कुल ही अलग होता है। जो मौजूदा जो रेल है उसके ऊपर आप बुलेट ट्रेन को नहीं चला सकते। तो जब भी आप बुलेट ट्रेन की टेक्नोलॉजी को अपनाएंगे उसके लिए अलग से पूरा ट्रैक लगेगा। जो अब जो हिंदुस्तान में अब प्रपोज़ल है मुंबई से लेके अहमदाबाद तक 513 किलोमीटर तकरीबन का ट्रैक है, ये पूरा ही नया लगेगा। जैसे दिल्ली मेट्रो का ऊपर से जाता है वैसे ट्रैक बनेगा, इसका अलग से ट्रैक बनता है।
इस हाई स्पीड रेलवे का पूरी दुनिया में अभी तक का क्या एक्सपीरियंस रहा है?
देखिए, बहुत मिक्स्ड एक्सपीरियंस मैं कहूँगा। अभी तक का जो एक्सपीरियंस है वो हमें ये बताता है कि जो हाई इनकम कंट्रीज़ हैं, विकसित देश हैं, केवल उनमें ये सक्सेस हुआ है। केवल इसलिए नहीं कि ये प्रोजेक्ट महंगा है, इसमें लागत बहुत लगती है, पर इसलिए कि इसको वायबल बनाने के लिए आपको किराए काफ़ी ऊंचे रखने पड़ते हैं, नहीं तो इसकी वायबिलिटी नहीं निकलती, ये प्रॉफिट में नहीं आएगा। तो जहाँ पे आपने किराया बढ़ाया, अगर आप विकासशील देश में रखेंगे तो पैसेंजर उसको अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। तो अभी तक जितने उदाहरण हमारे सामने हैं दुनिया भर में, और वो ज़्यादा नहीं है, जैसे बात भारत में की जाती है कि भाई विकसित देशों में तो होता है तो भारत को भी उनके साथ शामिल होना चाहिए। कुल पूरे दुनिया में 12 से लेके 15 मुल्क में हाई स्पीड रेल लगे हैं। उसमें जापान है जिनसे हम ये टेक्नोलॉजी ले रहे हैं। जापान की जो शिंकानसेन, जिसे बुलेट ट्रेन कहते हैं, वो टोक्यो से लेके ओसाका, जो उनकी नंबर 2 शहर है, इन दोनों को कनेक्ट करता है। पर ये जो रूट है टोक्यो टू ओसाका, इस रूट में जो मेन कमर्शियल और औद्योगिक केंद्र हैं जापान के, वो आते हैं और तकरीबन देश की 50% आबादी ट्रैक के दोनों साइड पे रहते हैं। तो जाहिर है ये ऑलमोस्ट पूरे देश को कवर कर रहा है। वैसे दक्षिण कोरिया में सोल, उनकी कैपिटल सोल से लेके बुसान तक का ट्रैक है, वो तकरीबन देश के 70% जनता को कवर करता है। तो ऐसे हालात में ऐसे प्रोजेक्ट की वायबिलिटी निकलती है। पर फ्रांस में जहां बहुत बड़ा प्रोग्राम चला है, वो भी इसमें बहुत आगे हैं बुलेट ट्रेन की टेक्नोलॉजी में। पेरिस से लेके लियोन तक जो कनेक्टिविटी है, वो भी एक ऐसा कनेक्टिविटी है राजधानी से लेके उनके बड़े मशहूर शहर तक, पर उसको आधे टाइम सब्सिडी पे चलाया गया है। तो पर जहाँ पे विकासशील देश हैं, अभी तक तुर्की में एक लाइन लगा है, वो वायबल होगा या नहीं होगा अभी तक कुछ कह नहीं सकते उसके बारे में। मलेशिया में लगने जा रहा है, उसके बारे में भी नहीं कह सकते, पर वो कुआलालंपुर सिंगापुर के बीच में अगर होगा तो चांस है कि वो वायबल हो सकता है इसमें। ताइवान में एक प्रोजेक्ट लगाया गया था जो बिल्कुल कंगाल हो गया और वो बैंकरप्ट हो गया, सरकार को उसको पैसा दे के उसको रिवाइव करना पड़ा है। तो experience has been very mixed, इसमें बहुत मिक्स्ड अनुभव रहा है और विकासशील देश में इसका सक्सेस होना अभी तक देखा नहीं गया। इसका केवल एक मात्र एक्सेप्शन है, हर चीज़ में वही एक्सेप्शन है, चीन में। पर चीन में उन्होंने बीस हज़ार किलोमीटर के बुलेट ट्रेन के ट्रैक लगाए हैं। अब चीन से जो आंकड़े मिलते हैं कितनी रिलायबल है नहीं है इसके बारे में कहना मुश्किल है, पर हम इतना जानते हैं कि इन्होंने जो किराए हैं बुलेट ट्रेन के उसको दस बार कम किया है, क्योंकि जितना पहले हाई था उतने में उनको पैसेंजर नहीं मिल रहे थे, दस बार कम किया है। अब वो वायबल है या नहीं है हम नहीं कह सकते, पर इतना पता है कि चीन के रेलवे सिस्टम तकरीबन 300 बिलियन डॉलर के डेट पे, उधार पे चल रहा है आज के दिन में। अब चीन ऐसा देश है जो शायद इतने बड़े रकम को सह सकता है, आ, मुझे यकीन नहीं है कि भारत इसको सह पाएगा।
तो इन्हीं अनुभवों के आधार पर आप क्या बता सकते हैं कितना वाइबल होगा ये जो बुलेट ट्रेन का प्रोजेक्ट इंडिया में लगाने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, जो मुंबई से अहमदाबाद का जो ट्रैक बताया है, वैसे तो ये एक अच्छा सिलेक्शन है, क्योंकि मुंबई से अहमदाबाद ट्रैफिक बहुत हाई है, ज़्यादा बिजनेस के लोग इसमें ट्रैवल करेंगे और उम्मीद है कि वो अफोर्ड कर पाएंगे बुलेट ट्रेन के भाड़े को। पर जो अनुमान लगाया गया है अभी तक, एक तो डिटेल्ड प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो अभी तक सरकार ने गुप्त रखा है, ये पब्लिक डोमेन में नहीं है, पर Indian Institute of Management Ahmedabad ने भी एक स्टडी किया है। इन स्टडीज़ के मुताबिक मुंबई से अहमदाबाद का भाड़ा अगर इस बुलेट ट्रेन को वायबल बनाना है तो तकरीबन चार हज़ार से लेके साढ़े चार हज़ार तक का एक टिकट होगा। आज के दिन में आप गूगल कर लें तो मुंबई से अहमदाबाद बाई एयर आपको दो हज़ार से ढाई हज़ार में टिकट मिल रहा है। तो मुझे नहीं लगता ये कैसे वायबल होगा, कौन साढ़े चार हज़ार रुपये में ये लेगा जब उसको हवाई जहाज़ का टिकट आधे दाम पे आ, मिल रहा है। तो मुझे तो डाउट है कि क्या ये सक्सेस हो पाएगा या नहीं। दूसरा कारण जो मुझे डाउट इस बात पे है कि अनुमान ये लगाया जाता है कि इस रूट पे ये सक्सेस होने के लिए आपको कम से कम साल में पाँच करोड़ पैसेंजर को इन दो शहरों के बीच में ले जाना पड़ेगा। मुझे नहीं लगता कि क्या हम इतने पैसेंजर को इसमें ले पाएँगे या नहीं। उदाहरण के तौर पे टोक्यो और ओसाका के बीच में जो बुलेट ट्रेन चलता है, जो वायबल रहा है, बिना एक्सीडेंट के कई सालों से चल रहा है, पचास साल के ऊपर से, वो साल में तकरीबन पंद्रह करोड़ पैसेंजर ले रहा है। उसमें तो वायबिलिटी है। हम पता नहीं कहाँ पे कितनी दूर तक यहाँ पे आ पाएँगे। मुझे बहुत डाउट है कि ये वायबल होगा।
बुलेट ट्रेन के समर्थन में जो अ, लोग हैं उनके कुछ अपने विचार हैं, जैसे कुछ एक वो आपको एक लॉजिक्स देते हैं अपनी तरफ से कि पहला तो उनका लॉजिक यही रहता है कि जो भी लोग इसका विरोध कर रहे हैं वो दरअसल इसी मानसिकता के हैं कि वो हर चीज़ का विरोध करते हैं। तो उस बारे में आपका क्या ख्याल है?
बहुत सरल सी बात मैं कहूँगा, मैंने अभी तक जितनी बात कही है, मैंने कोई आइडियोलॉजिकल बात नहीं की, मैंने ये नहीं कहा कि ये आ, सरकार की एक दिशा है जिसमें वो उतर रहे हैं इत्यादि। मैं इसको strictly from point of view कि ये वायबल है या नहीं है, और अगर वायबल नहीं है तो हम उस पर एक लाख करोड़ का खर्चा क्यों करें, मैं इस बात को उठा रहा हूँ। और मैं दूसरी बात को इस बात को उठा रहा हूँ कि आपने इतना महँगा प्रोजेक्ट हिंदुस्तान में नब्बे से ज़्यादा प्रतिशत जो रेल के यात्री हैं वो सेकंड क्लास या उससे कम के दर्जे में सफ़र करने वाले लोग हैं, उनको तो आपने कुछ नहीं दिया। जो भी आप प्रोजेक्ट ले रहे हैं, या तो आप मालगाड़ी उसके लिए लगा रहे हैं फ्रेट, या आप राजधानी दुरंतो एसी में चलने वाले पैसेंजर, वो केवल वो पाँच से दस प्रतिशत श्रेणी के जो हैं उन पे लग रहा है। तो मेरा मानना है कि ये आइडियोलॉजिकल जो बायस जिसे कहना चाहिए वो मैं नहीं दे रहा हूँ, वो सरकार दे रही है इस बात पे। मैं इस प्रोजेक्ट को मेनली वायबिलिटी के आधार पे मैं इसका विरोध करता हूँ।
एक चीज़ और है समर्थकों की तरफ से ही उन्हों उनका मानना ये है कि अगर आप इस तरीके के प्रोजेक्ट्स लाएँगे तो हमारे पास नई टेक्नोलॉजी आएगी और हम इसको फैला सकते हैं, जिसके कहा जा रहा है कि ये दरअसल एक पहला फ़ेज़ है। बीजेपी ने अपने चुनावी दावे जो किए थे उस नई टेक्नोलॉजी लाने का पहला फ़ेज़ है, हम इसको और फैलाएँगे, हम एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो आपको क्या लगता है कि इस इसमें कितना दम है इस बात?
पहली बात कि अगर केवल मुंबई अहमदाबाद सेक्टर आज के दिन लगाएँगे तो ये केवल एक प्रोजेक्ट है, इसके आधार पे कोई आपको टेक्नोलॉजी नहीं देगा। उसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको दो तीन लोकोमोटिव दे देगा कि क्या आप इसको यहाँ पे असेंबल कर लो।
पर अगर वाकई हम इसको फैलाएंगे, भाजपा ने अपने मैनिफेस्टो में ये कहा था कि एक गोल्डन क्वाड्रिलेटरल चारों जो मेट्रो हैं, मुंबई, कलकत्ता, दिल्ली, चेन्नई, इनको कनेक्ट करेगा। कनेक्ट अगर करेगा तो ये तकरीबन 6000 किलोमीटर का रूट पड़ेगा। अगर इतना हम कवर कर लें तो जाहिर है कुछ टेक्नोलॉजी आप अब्जॉर्ब कर पाओगे। पर अगर आप जापान, चीन, फ्रांस, तीन देश देखो जिनके पास ये टेक्नोलॉजी है, कितने देश में एक्सपोर्ट कर पाए हैं आज तक? जैसे मैंने कहा शुरू में ही, अभी तक तो ये पंद्रह और पंद्रह, बारह और पंद्रह मुल्कों में इसको लगाया गया है पूरी दुनिया में। तो एक्सपोर्ट पोटेंशियल इसका मुझे ज़्यादा उतना नहीं दिखता है कि आपके पास आ भी जाए तो आप कॉन्ट्रैक्ट कहीं और जीत लें, ये भी काफ़ी मुश्किल है क्योंकि आप compete करेंगे चीन के साथ या जापान के साथ, ये ज़रा मुझे मुश्किल लग रहा है।
एक और सवाल कि भारत का जो रेलवे है, एक बहुत बड़ा पीएसयू है, तो उसके लिए, उस पूरे रेलवे के लिए क्या ज़्यादा बेहतर रहेगा, इस तरीके के प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करना या फिर जो आम ज़्यादातर लोगों को सुविधा मिले उस तरीके के प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट करना?
देखिए, भारत में तकरीबन सत्तर हज़ार किलोमीटर का रूट है रेलवे का, जिस पे एक लाख बीस हज़ार किलोमीटर का ट्रैक है। और जितने लोग अगर ट्रेन में सफ़र करने वाले लोग हैं, आज के दिन में वर्चुअली रेल की ट्रैफिक बम्पर टू बम्पर जिसे कहते हैं, जैसे दिल्ली में सड़क पे गाड़ियाँ चलती हैं वैसे रेलवे में हो गया। आप नई गाड़ियाँ इंट्रोड्यूस भी अगर कर लें तो जगह नहीं है आपको चलाने के लिए। तो बहुत ज़रूरी ये है भारत में अगर आपने रेलवे को बढ़ाना है तो एक पैरेलल ट्रैक पूरे देश में बनना चाहिए, ताकि तभी आप इस ट्रेन को और बढ़ा पाएंगे और जिसमें आम पैसेंजर ट्रैवल कर पाएँ। एक तरफ आपके एसी वेसी चलें और दूसरे आपके आम नागरिक चल पाए। टू माय माइंड ये मेन प्रायोरिटी होनी चाहिए रेलवे की, ताकि जनता उससे उसका भला हो जो जिनकी ज़रूरत है सबसे ज़्यादा।
बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बात करने के लिए, NewsClick देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।